नमस्कार, मैं स्वतंत्र कुमार और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल shorthand team पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में जनसत्ता के संपादकीय से 1106 शब्दों के डिक्टेशन को हम लोग लेने वाले हैं। इसे हम दो अलग अलग स्पीड में लेंगे। पहली बार में 90 की स्पीड में, तो दूसरी और आखिरी बार में इसी डिक्टेशन को हम लोग 100 की स्पीड में लेने वाले हैं। इसमें से आपकी जो भी स्पीड हो उस स्पीड में आप डिक्टेशन को ले सकते हैं। आज अगर हम जनसत्ता के सम्पादकीय से डिक्टेशन को ले रहे हैं तो दूसरे दिन हम लोगों की कोशिश यही रहेगी कि दैनिक जागरण के सम्पादकीय से डिक्टेशन को लें। डिक्टेशन लिखने के लिए कम से कम हम लोग दो न्यूज़पेपर का प्रयोग करेंगे। इस डिक्टेशन के पीडीएफ और इसमें आए हुए महत्वपूर्ण शब्दों के आउटलाइन के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लें। ग्रुप का लिंक इसी वीडियो के ठीक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाकर के आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। तो 90 की स्पीड में आपका डिक्टेशन स्टार्ट होगा 5 सेकंड के बाद, तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। किसी समस्या से पार पाने के लिए केवल नियम कायदे बना देना भर उस मसले के हल का पर्याय नहीं हो सकता। अगर अमल के स्तर पर किसी नियम को ईमानदारी से लागू नहीं किया जाता है तो वह ज़्यादा जटिल स्थितियां पैदा कर सकता है। मसलन भ्रष्टाचार से निपटने के लिए लोकपाल नामक संस्था को अस्तित्व में आने से पहले किस जद्दोजहद से गुजरना पड़ा वह जग जाहिर है, लेकिन आज भी अगर इस संस्था के ढांचे और कामकाज को लेकर सवाल उठ रहे हैं तो इससे एक बात साफ है कि कोई कानून अपने आप में मुकम्मल हो सकता है, लेकिन अगर उसे लागू करने वालों की मंशा ठीक नहीं है या फिर इच्छा शक्ति में कमी है तो उसका कोई मतलब नहीं होगा। देश में लंबी लड़ाई के बाद अस्तित्व में आई भ्रष्टाचार विरोधी संस्था लोकपाल का गठन तो हो गया, लेकिन ऐसा लगता है कि सरकार को सिर्फ इस बात से मतलब है कि यह महज अपने औपचारिक स्वरूप में काम करती रहे और इसका कोई ठोस नतीजा नहीं निकले। वरना क्या वजह है कि दो साल से ज़्यादा गुजर जाने के बावजूद अब तक लोकपाल जैसी संस्था में शिकायतों की जांच के लिए अधिकारी की नियुक्ति नहीं की गई। पैरा गौरतलब है कि भ्रष्टाचार की व्यापक समस्या पर काबू पाने के लिए चले आंदोलन में और उससे पहले भी लोकपाल के लिए लंबी लड़ाई चली। फिर लोकपाल एवं लोकायुक्त अधिनियम 2013 के तहत सरकार के तंत्र में लोक सेवकों के भ्रष्टाचार पर रोक के लिए केंद्र में लोकपाल एवं राज्यों में लोकायुक्त संस्था गठित करने का प्रावधान किया गया। एक संस्था के रूप में लोकपाल के अस्तित्व में आने के बाद ऐसे नियमित जांच निदेशक की नियुक्ति की जरूरत थी जो लोकपाल की ओर से भेजी गई भ्रष्टाचार की शिकायतों की शुरुआती जांच कर सके। लेकिन अब सूचना अधिकार कानून के तहत सामने आई एक जानकारी के तहत यह बताया गया है कि लोकपाल के अस्तित्व में आने के दो साल बाद भी केंद्र सरकार ने जांच निदेशक की नियुक्ति नहीं की है। सिर्फ इतने भर से यह समझा जा सकता है कि लोकपाल के निर्बाध कामकाज को लेकर सरकार कितनी उदासीन है या फिर उपेक्षा भाव रखती है। सवाल है कि हर थोड़े दिनों पर भ्रष्टाचार को देश की सबसे बड़ी समस्या बताने वाली सरकारें इससे लड़ने वाले ढांचे को ठोस और कारगर बनाने के लिए वाजिब पहलकदमी क्यों नहीं कर रही हैं।
पैरा आंकड़ों के मुताबिक लोकपाल को बीते करीब साल भर में 100 से ज़्यादा शिकायतें मिली, जबकि 2019-20 के दौरान 1427 शिकायतें मिली थीं। सवाल है कि अगर किसी तरह लोकपाल के पास पहुंचे मामलों की जांच तक के लिए उचित तंत्र या अधिकारी मौजूद नहीं हैं तो ऐसी शिकायतों का हश्र क्या होगा। विडंबना यह है कि मुख्यधारा की राजनीति में जो पार्टियां भ्रष्टाचार को सबसे बड़ी समस्या बताकर जनता को उससे मुक्ति दिलाने का भरोसा देती हैं, वही सत्ता में आने के बाद इस समस्या के प्रति लगभग उदासीन हो जाती हैं। अफसोसनाक यह भी है कि भ्रष्टाचार के लिए सरकारों को कटघरे में खड़ा करने वाली विपक्षी पार्टियां भी एक कारगर और प्रभावी तंत्र के रूप में लोकपाल के काम करने के लिए सरकार से सवाल करना जरूरी नहीं समझती हैं। ऐसे में आज भी अगर कहीं नियुक्ति तो कहीं ठोस अनुपालन के अभाव में लोकपाल कानून बदहाल दिख रहा है तो यह कोई हैरानी की बात नहीं है। सवाल है कि भ्रष्टाचार पर रोक लगाने वाले तंत्र की इस स्तर की अनदेखी के समांतर क्या इस समस्या से पार पाने की उम्मीद की जा सकती है। पैरा आंदोलनकारी किसानों को संसद के बाहर धरना प्रदर्शन करने की इजाज़त देने से दिल्ली पुलिस ने मना कर दिया है, जबकि किसान 22 जुलाई से संसद पर प्रदर्शन का ऐलान कर चुके हैं। इस मुद्दे पर किसान प्रतिनिधियों और पुलिस के आला अधिकारियों की बैठक भी हुई, पर नतीजा कुछ नहीं निकला। उल्टे पुलिस ने धरने के लिए कोई और जगह तलाशने को कह दिया। इससे टकराव पैदा होने का अंदेशा है। संसद का मानसून सत्र शुरू हो चुका है। दोनों सदनों में किसान आंदोलन का मुद्दा जोर शोर से उठा। इस आंदोलन को आठ महीने से ज़्यादा हो गए हैं। किसानों का अब तक जो जज्बा देखने को मिला है, उसे देखते हुए तो लगता है कि किसान संसद के बाहर जाए बिना मानेंगे नहीं। इस बीच दूसरे प्रदेशों से किसानों का दिल्ली की सीमा पर पहुंचना जारी है। ऐसे में किसानों को दिल्ली में घुसने से रोक पाना पुलिस के लिए बड़ा सरदर्द बन गया है। पैरा पुलिस का अपने पक्ष में यह तर्क हो सकता है कि प्रदर्शन के नाम पर कहीं वैसी स्थिति खड़ी न हो जाए जैसी इस साल 26 जनवरी को बन गई थी। उस दिन किसान आंदोलन में घुस आए शरारती तत्वों ने लाल किले सहित कई इलाकों में उत्पात मचाया था। जाहिर है, इससे एक जायज किसान आंदोलन की साख को बट्टा लगना ही था। यह सही है कि राजधानी में कानून व्यवस्था को लेकर पुलिस किसी तरह का जोखिम मोल नहीं ले सकती, पर ऐसा भी नहीं कि आंदोलनकारी किसानों को प्रदर्शन की इजाज़त देने के लिए कोई उपयुक्त रास्ता न निकाला जा सके। संयुक्त किसान मोर्चे ने रोजाना 200 किसानों को संसद के बाहर धरना प्रदर्शन करने देने की इजाज़त मांगी है। ये किसान अपने परिचय पत्रों के साथ जत्थे में वहां जाएंगे और अपनी आवाज़ संसद तक पहुंचाएंगे। लेकिन पुलिस 200 किसानों को भी जमा होने देने में बड़ा खतरा देख रही है। उसके इस डर के पीछे शायद वे खुफिया सूचनाएं हैं जिनमें संसद भवन के आसपास छोटे छोटे समूहों में किसानों के पहुंचने की खबरें हैं। दरअसल किसानों को दिल्ली में घुसने से रोक पाना व्यवहारिक रूप से संभव भी नहीं है। यह भी एक मुश्किल काम है कि दिल्ली की सीमाओं को संसद सत्र चलने तक बंद कर दिया जाए। ऐसे में घूम फिर कर सवाल यही आता है कि आखिर किसानों की समस्या का समाधान निकले तो कैसे? पैरा, अब तक के आंदोलन से साफ हो चुका है कि किसान आसानी से तो नहीं लौटने वाले। दूसरी ओर सरकार भी हठधर्मिता पर उतरी हुई है और बार बार दोहरा रही है कि कुछ भी हो, कानून वापस नहीं होंगे। इससे तो तकरार और बढ़ना तय है। किसान आंदोलन में फूट पैदा करने की रणनीति के बजाय वार्ता की कोशिशें ही कोई रास्ता निकाल सकती हैं। यह नहीं माना जाना चाहिए कि मौका हाथ से निकल चुका है। दोनों ही पक्षों को कुछ झुकते हुए बातचीत फिर से शुरू करनी ही होगी। इतिहास गवाह है कि बातचीत से बड़े से बड़े गतिरोध दूर हो जाते हैं, लेकिन किसान आंदोलन के मामले में अब तक देखने में यही आया है कि सरकार का रुख उदारता का नहीं बल्कि सख्ती का है। उसका रवैया सबक सिखाने वाला है। पर यह नहीं भूलना चाहिए कि फूट डालो और राज करो की नीति से बुनियादी मुद्दों का हल नहीं निकलता। अगर कृषि कानून वाकई किसानों के हित में होते तो क्यों किसान अब तक आंदोलन कर रहे होते। स्टॉप।
इसी डिक्टेशन को दूसरी बार में हम लोग 100 की स्पीड में लेंगे और आपका डिक्टेशन स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें।
स्टार्ट। किसी समस्या से पार पाने के लिए केवल नियम कायदे बना देना भर उस मसले के हल का पर्याय नहीं हो सकता। अगर अमल के स्तर पर किसी नियम को ईमानदारी से लागू नहीं किया जाता है तो वह ज़्यादा जटिल स्थितियाँ पैदा कर सकता है। मसलन भ्रष्टाचार से निपटने के लिए लोकपाल नामक संस्था को अस्तित्व में आने से पहले किस जद्दोजहद से गुजरना पड़ा वह जग जाहिर है, लेकिन आज भी अगर इस संस्था के ढांचे और कामकाज को लेकर सवाल उठ रहे हैं तो इससे एक बात साफ है कि कोई कानून अपने आप में मुकम्मल हो सकता है, लेकिन अगर उसे लागू करने वालों की मंशा ठीक नहीं है या फिर इच्छा शक्ति में कमी है तो उसका कोई मतलब नहीं होगा। देश में लंबी लड़ाई के बाद अस्तित्व में आई भ्रष्टाचार विरोधी संस्था लोकपाल का गठन तो हो गया, लेकिन ऐसा लगता है कि सरकार को सिर्फ इस बात से मतलब है कि यह महज अपने औपचारिक स्वरूप में काम करती रहे और इसका कोई ठोस नतीजा नहीं निकले। वरना क्या वजह है कि दो साल से ज़्यादा गुजर जाने के बावजूद अब तक लोकपाल जैसी संस्था में शिकायतों की जांच के लिए अधिकारी की नियुक्ति नहीं की गई। पैरा गौरतलब है कि भ्रष्टाचार की व्यापक समस्या पर काबू पाने के लिए चले आंदोलन में और उससे पहले भी लोकपाल के लिए लंबी लड़ाई चली। फिर लोकपाल एवं लोकायुक्त अधिनियम 2013 के तहत सरकार के तंत्र में लोक सेवकों के भ्रष्टाचार पर रोक के लिए केंद्र में लोकपाल एवं राज्यों में लोकायुक्त संस्था गठित करने का प्रावधान किया गया। एक संस्था के रूप में लोकपाल के अस्तित्व में आने के बाद ऐसे नियमित जांच निदेशक की नियुक्ति की जरूरत थी जो लोकपाल की ओर से भेजी गई भ्रष्टाचार की शिकायतों की शुरुआती जांच कर सके। लेकिन अब सूचना अधिकार कानून के तहत सामने आई एक जानकारी के तहत यह बताया गया है कि लोकपाल के अस्तित्व में आने के दो साल बाद भी केंद्र सरकार ने जांच निदेशक की नियुक्ति नहीं की है। सिर्फ इतने भर से यह समझा जा सकता है कि लोकपाल के निर्बाध कामकाज को लेकर सरकार कितनी उदासीन है या फिर उपेक्षा भाव रखती है। सवाल है कि हर थोड़े दिनों पर भ्रष्टाचार को देश की सबसे बड़ी समस्या बताने वाली सरकारें इससे लड़ने वाले ढांचे को ठोस और कारगर बनाने के लिए वाजिब पहलकदमी क्यों नहीं कर रही हैं। पैरा आंकड़ों के मुताबिक लोकपाल को बीते करीब साल भर में 100 से ज़्यादा शिकायतें मिली, जबकि 2019-20 के दौरान 1427 शिकायतें मिली थीं। सवाल है कि अगर किसी तरह लोकपाल के पास पहुंचे मामलों की जांच तक के लिए उचित तंत्र या अधिकारी मौजूद नहीं हैं तो ऐसी शिकायतों का हश्र क्या होगा। विडंबना यह है कि मुख्यधारा की राजनीति में जो पार्टियां भ्रष्टाचार को सबसे बड़ी समस्या बताकर जनता को उससे मुक्ति दिलाने का भरोसा देती हैं, वही सत्ता में आने के बाद इस समस्या के प्रति लगभग उदासीन हो जाती हैं। अफसोसनाक यह भी है कि भ्रष्टाचार के लिए सरकारों को कटघरे में खड़ा करने वाली विपक्षी पार्टियां भी एक कारगर और प्रभावी तंत्र के रूप में लोकपाल के काम करने के लिए सरकार से सवाल करना जरूरी नहीं समझती हैं। ऐसे में आज भी अगर कहीं नियुक्ति तो कहीं ठोस अनुपालन के अभाव में लोकपाल कानून बदहाल दिख रहा है तो यह कोई हैरानी की बात नहीं है। सवाल है कि भ्रष्टाचार पर रोक लगाने वाले तंत्र की इस स्तर की अनदेखी के समांतर क्या इस समस्या से पार पाने की उम्मीद की जा सकती है।
पैरा, आंदोलनकारी किसानों को संसद के बाहर धरना प्रदर्शन करने की इजाज़त देने से दिल्ली पुलिस ने मना कर दिया है, जबकि किसान 22 जुलाई से संसद पर प्रदर्शन का ऐलान कर चुके हैं। इस मुद्दे पर किसान प्रतिनिधियों और पुलिस के आला अधिकारियों की बैठक भी हुई, पर नतीजा कुछ नहीं निकला। उल्टे पुलिस ने धरने के लिए कोई और जगह तलाशने को कह दिया। इससे टकराव पैदा होने का अंदेशा है। संसद का मानसून सत्र शुरू हो चुका है। दोनों सदनों में किसान आंदोलन का मुद्दा जोर शोर से उठा। इस आंदोलन को आठ महीने से ज़्यादा हो गए हैं। किसानों का अब तक जो जज्बा देखने को मिला है, उसे देखते हुए तो लगता है कि किसान संसद के बाहर जाए बिना मानेंगे नहीं। इस बीच दूसरे प्रदेशों से किसानों का दिल्ली की सीमा पर पहुंचना जारी है। ऐसे में किसानों को दिल्ली में घुसने से रोक पाना पुलिस के लिए बड़ा सरदर्द बन गया है। पैरा, पुलिस का अपने पक्ष में यह तर्क हो सकता है कि प्रदर्शन के नाम पर कहीं वैसी स्थिति खड़ी न हो जाए जैसी इस साल 26 जनवरी को बन गई थी। उस दिन किसान आंदोलन में घुस आए शरारती तत्वों ने लाल किले सहित कई इलाकों में उत्पात मचाया था। जाहिर है इससे एक जायज किसान आंदोलन की साख को बट्टा लगना ही था। यह सही है कि राजधानी में कानून व्यवस्था को लेकर पुलिस किसी तरह का जोखिम मोल नहीं ले सकती, पर ऐसा भी नहीं कि आंदोलनकारी किसानों को प्रदर्शन की इजाज़त देने के लिए कोई उपयुक्त रास्ता न निकाला जा सके। संयुक्त किसान मोर्चे ने रोजाना 200 किसानों को संसद के बाहर धरना प्रदर्शन करने देने की इजाज़त मांगी है। ये किसान अपने परिचय पत्रों के साथ जत्थे में वहां जाएंगे और अपनी आवाज़ संसद तक पहुंचाएंगे। लेकिन पुलिस 200 किसानों को भी जमा होने देने में बड़ा खतरा देख रही है। उसके इस डर के पीछे शायद वे खुफिया सूचनाएं हैं जिनमें संसद भवन के आसपास छोटे-छोटे समूहों में किसानों के पहुंचने की खबरें हैं। दरअसल किसानों को दिल्ली में घुसने से रोक पाना व्यवहारिक रूप से संभव भी नहीं है। यह भी एक मुश्किल काम है कि दिल्ली की सीमाओं को संसद सत्र चलने तक बंद कर दिया जाए। ऐसे में घूम फिर कर सवाल यही आता है कि आखिर किसानों की समस्या का समाधान निकले तो कैसे। पैरा अब तक के आंदोलन से साफ हो चुका है कि किसान आसानी से तो नहीं लौटने वाले। दूसरी ओर सरकार भी हठधर्मिता पर उतरी हुई है और बार बार दोहरा रही है कि कुछ भी हो कानून वापस नहीं होंगे। इससे तो तकरार और बढ़ना तय है। किसान आंदोलन में फूट पैदा करने की रणनीति के बजाय वार्ता की कोशिशें ही कोई रास्ता निकाल सकती हैं। यह नहीं माना जाना चाहिए कि मौका हाथ से निकल चुका है। दोनों ही पक्षों को कुछ झुकते हुए बातचीत फिर से शुरू करनी ही होगी। इतिहास गवाह है कि बातचीत से बड़े से बड़े गतिरोध दूर हो जाते हैं, लेकिन किसान आंदोलन के मामले में अब तक देखने में यही आया है कि सरकार का रुख उदारता का नहीं बल्कि सख्ती का है। उसका रवैया सबक सिखाने वाला है। पर यह नहीं भूलना चाहिए कि फूट डालो और राज करो की नीति से बुनियादी मुद्दों का हल नहीं निकलता। अगर कृषि कानून वाकई किसानों के हित में होते तो क्यों किसान अब तक आंदोलन कर रहे होते। स्टॉप। तो दोस्तों, इस तरह से आज का वीडियो हम लोगों का कंप्लीट हुआ। मेरा प्रयास अगर आपको अच्छा लगा तो कृपया इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दिया करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जस्ट बगल में आपको बेल आइकन मिलेगा, उसे भी प्रेस कर दें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोज आपको समय समय पर मिलते रहें और आप घर बैठे संकेत लिपि को सीख सकें। धन्यवाद।